Welcome to Shines Nawabi kitchen. आज मैं आप सबके लिए बहुत ही हेल्दी और डिलीशियस रेसिपी लेकर आई हूँ। यह है स्वीट यानी meetha paratha, जिसे हमने liquid dough की मदद से बनाया है। बहुत ही आसान और जल्दी बन जाती है ये रेसिपी। अगर आपको ये पराठे सॉफ्ट खाना पसंद है तो आप सॉफ्ट बना सकते हैं या फिर इस तरह के क्रिस्पी बना सकते हैं जो अंदर से बिल्कुल भी स्टिकी या कच्चे नहीं होंगे। तो चलिए रेसिपी देख लेते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ लिया है क्वार्टर कप peanuts यानी मूंगफली। मूंगफली को हम अच्छी तरह रोस्ट कर लेंगे। अब ये अच्छी तरह रोस्ट हो गया है, हम इसे ठंडा होने रख देंगे। तवा अभी गर्म है तो मैं इस पर sesame सीड्स यानी तिल इसे डालूंगी। तिल को आप बहुत ही लो फ्लेम पर ही भूनिएगा। और साथ में मैं यहाँ डालूंगी थोड़ी सी सौंफ और साथ ही दो हरी इलायची। इस रेसिपी में सौंफ और इलायची का डालना ज़रूरी नहीं है, आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। तो देखिए ये तिल अच्छी तरह भून गई है, तो मैं इसे ठंडा होने के लिए रख दूँगी। अब हमने यहाँ मूंगफली के छिलके निकाल लिए हैं और इसे अब हम ग्राइंडर में डालेंगे। साथ ही यहाँ पर है हमारी भुनी हुई तिल और सौंफ, इसे हम ग्राइंड कर लेंगे धरधरा सा। अब ये कोर्सली ग्राइंड पाउडर रेडी है। हमने इसे लो स्पीड पर फ्यू सेकंड्स के लिए ग्राइंड किया है। ज़्यादा ग्राइंड करोगे तो peanuts जो है ऑयल रिलीज़ कर देंगे। आप चाहे तो ये पाउडर एक दिन पहले बनाकर भी स्टोर कर सकते हैं ताकि आसानी हो जाए नाश्ते के टाइम। अब हमने यहाँ ले लिया है एक कप whole wheat आटा। इसमें मैं डालूंगी हाफ कप गुड़ और साथ ही हमने जो ये पाउडर बनाकर तैयार किया है वो डाल देंगे। थोड़ा सा नमक डालूंगी मैं टेस्ट के लिए। इसे हम अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। अच्छी तरह मिक्स होने के बाद हम इसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे। पानी डालते समय आपको अच्छी तरह इसे फेंटते रहना है ताकि एक स्मूथ लम्प फ्री बैटर तैयार हो जाए। मिठास कम लगे तो आप Jaggery पाउडर यानी गुड़ पाउडर और डाल सकते हैं। तो मैं अब इसमें डालूंगी वन टीस्पून घी। आप चाहे तो ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे हम। इसकी कंसिस्टेंसी ऐसी होनी चाहिए, स्मूथ, थिक एंड फ्लोई। चलिए ये रेडी हो गया है। तवे को हमने यहाँ गर्म कर लिया है। इसे मैं हल्का सा ग्रीस कर रही हूँ घी से। अब इस आटे के घोल को हम अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे और इसे धीरे से पोर करेंगे, जस्ट लाइक pancakes की तरह। तो इसे धीरे से आप थोड़ा सा स्प्रेड करिए, ज़्यादा नहीं। ध्यान रखिएगा आपका तवा ज़्यादा हाई नहीं होना चाहिए, नहीं तो ये चीले की तरह बन जाएगा। इसे मीडियम टू लो हीट पर हम एक से डेढ़ मिनट तक पकने के लिए छोड़ देंगे। इसका कलर चेंज होते ही हम इस पर थोड़ा सा ऑयल या घी लगा देंगे और इसे आप हल्के से उठाकर चेक करिए कि ये अंदर से पका या नहीं। पक गया है तो हम इसे पलटा लेंगे। अगर ये अभी स्टिल कच्चा है तो मत पलटाइए, नहीं तो आपका पराठा टूट जाएगा। और इस पर हल्का सा आपको घी स्प्रेड करना है दूसरी साइड भी। दोनों साइड्स अच्छी तरह घी लगाकर हम इसे पकाएंगे।
अगर आप चाहें तो अवॉइड कर सकते हैं घी डालना। बस इसे अच्छी तरह सेक लीजिए कॉर्नर्स पे और बीच में, ताकि अंदर कच्चा ना रहे। लगभग चार मिनट हो गए हैं इस पराठे को पकते हुए मीडियम हीट पर। अब ये सॉफ्ट सा पराठा रेडी है। दूसरा पराठा बनाने से पहले ये तवे को हमें ठंडा करना ज़रूरी है, तो इसके लिए मैंने यहाँ थोड़ा सा पानी छिड़क दिया है और इसे क्लीन कर दिया है मैंने, ताकि जो है इसका टेम्परेचर थोड़ा सा डाउन हो जाए। इसे हम ग्रीस कर लेंगे ऑयल से और फिर हम ये सेम वही दोबारा से स्टेप्स फॉलो करेंगे। बिल्कुल उसी तरह से हल्का सा इसे स्प्रेड कर दीजिएगा और जैसे ही ये पराठों का कलर चेंज हो जाता है हम इस पर थोड़ा सा घी लगा देंगे और इसे उसी तरह से पलटाकर हम सेक लेंगे। तो क्योंकि हम ये crispy paratha बना रहे हैं तो इसे हम ज़्यादा समय तक सेकेंगे और मैंने यहाँ लास्ट में हाई कर दिया है हीट को और इसे अच्छी तरह सेक लिया है। अब ये क्रिस्पी सा मीठा सा पराठा रेडी है सर्व करने के लिए। I hope you all like my recipe. Please subscribe, like and share my video. Thank you.